Hi everyone, and आज हम सॉल्व करेंगे question number 6 from the question number 1 2.2 exercise का polynomial का क्वेश्चन है हमारा। ठीक है, तो कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को? तो इक्वेशन दे रखी है हमारी px equal to px हमारे दे रखा है 3x² minus x minus 4। Question में करना क्या है basically, find the zeros, zeros find करने हैं, उसके बाद रिलेशनशिप वेरीफाई करनी है बिटवीन zeroes एंड कोफिशिएंट के बीच में। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे? पहले zeroes निकालेंगे, फिर वेरीफाई करेंगे relationship between coefficient and zeros. तो let's start. First of all zeros निकालते हैं, पहले हमें मल्टीप्लाई करेंगे इसको इससे, तो ये आ जाएगा हमारा 12। ठीक है, तो हमें 12 के ऐसे दो फैक्टर्स फाइंड करने हैं जिन्हें सब्ट्रैक्ट करने पे तो हमारा 1 आ जाए। ठीक है, सब्ट्रैक्ट करने पे तो हमारा 1 है क्योंकि x का कोफिशिएंट हमारा 1 है, तो सब्ट्रैक्ट करने पे हमारा 1 आ जाए, या सब्ट्रैक्ट या ऐड करने पे हमारा 1 आ जाए, या फिर और एंड मल्टीप्लाई करने पे हमारा 12 आ जाए। तो ऐसे दो फैक्टर्स कौन से होंगे हमारे? 3 4 4 होते हैं, तो इन्हीं को यूज़ करेंगे। और क्योंकि सब्ट्रैक्ट करेंगे 4 माइनस 3 तो 1 आ जाएगा, और 1x हमारा यूज़ हो जाएगा इसमें, तो यानी कि हमारा आ जाएगा 3x² minus 4 minus है तो 4x minus 3x, यानी कि x को रिप्लेस कर सकता हूँ मैं इससे, और यहाँ आ जाएगा हमारा 4। और ये जो है हमारा ये है, इसे भूल जाओ, इसे मतलब दिखाना नहीं है आपको, मन में करना है ये चीज़, सब चीज़ें, या साइड में आप रफ में कर सकते हैं। तो उसके बाद क्या करेंगे, इसमें इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, 3x² minus 4x plus 3x minus 4। अब इन दोनों में आपको कॉमन देखना है कि क्या है, तो इस दोनों में कॉमन हमारा x है, बचेगा क्या हमारा 3x minus 4। इन दोनों में हमारा कॉमन क्या है, ओनली 1 है, तो यानी कि बचेगा क्या हमारा 3x minus 4 आ गया। तो यानी कि अब दोनों में कॉमन क्या है हमारा गाइस, दोनों टर्म्स में, तो 3x minus 4 common है इस बार, तो अंदर क्या बचेगा x and 1। ठीक है, तो यानी कि x plus 1, अच्छे से लिखता हूँ, x plus 1 ये बचा। तो हमें zeroes निकालते हैं तो इसे 0 के बराबर रखते हैं zeroes निकालने के लिए। तो यानी कि अगर हम बात करें 3x minus 4 को पहले 0 के बराबर रखेंगे, फिर x plus 1 को 0 के बराबर लिखेंगे, जिससे कि x की वैल्यू दो बार निकलेगी। तो यहाँ x की वैल्यू निकलेगी 4 अपॉन में 3 और यहाँ निकलेगी हमारी माइनस 1। तो ये आ गए हमारे zeroes. ठीक है, तो रिलेशनशिप बिटवीन zeroes क्या होती है? तो अगर alpha and beta are zeros, zeros है हमारे इक्वेशन के, polynomial के zeroes है हमारे polynomial के, ठीक है। तो यानी कि अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा 4/3 एंड बीटा इक्वल टू हो जाएगा हमारा -1, ये होगा। तो अब इसके बीच की रिलेशन हमें वेरीफाई करनी है। तो कैसे वेरीफाई करेंगे कि हमारा पता है कि सम ऑफ zeroes कितना होता है हमारा, सम ऑफ zeroes होता है हमारा माइनस बी अपॉन में ए, एंड दूसरी साइड प्रोडक्ट ऑफ zeroes होता है हमारा सी अपॉन में ए। तो वैल्यू पुट करनी है और देखना है कि बराबर आ रहा नहीं आ रहा है। तो अल्फा की वैल्यू हमारी 4 अपॉन में 3 है, बीटा की वैल्यू हमारी -1 है, और दूसरी साइड बी की वैल्यू, अब बी और ए बी सी क्या है अभी आप सोच रहे होंगे, तो ए बी सी बेसिकली क्या है, इसमें आपको देखना होगा, तो आपको कंपेयर करना है इस इक्वेशन से। ये जनरल इक्वेशन होती है हमारी polynomial की, quadratic polynomial की, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे अगर कंपेयर करेंगे इस पूरी दोनों को इक्वेशंस को, तो ए आ जाएगा हमारा एक्स का, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट हमारा ए होता है, यानी कि ए आ जाएगा हमारा 3, बी आ जाएगा हमारा -1 क्योंकि एक्स का कोएफिशिएंट हमारा -1 होगा, ठीक है, और सी आ जाएगा हमारा -4। ये वैल्यूज आ गई। अब सिंपली आपको इनको यूज़ करना है यहाँ, ठीक है। तो यहाँ यूज़ करेंगे तो b कितना है हमारा, let me सी, b कितना है हमारा -1, तो माइनस माइनस +1 हो जाएगा, तो 1 अपॉन में, और a कितना है हमारा 3, तो 3 आ जाएगा हमारा यहाँ, ठीक है। तो अगर हम इसे सॉल्व करते हैं इस साइड में, देखो तो ये आ जाएगा हमारा 1 अपॉन में 3 इक्वल टू 1 अपॉन में 3 आ गया, क्योंकि 4 अपॉन 3 माइनस 1 क्या होगा हमारा 1 अपॉन 3 होगा। सब फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे तो आपको 1 अपॉन 3 आएगा, और 1 अपॉन 3 राइट में भी है, यानी कि ये बराबर हो गए, यानी कि सम ऑफ zeroes तो वेरीफाई हो गई, रिलेशन जो सम ऑफ zeroes वाली रिलेशन है वो वेरीफाई हो गई है। प्रोडक्ट ऑफ zeroes वाली में आपको मल्टीप्लाई करना है, यानी कि 4 अपॉन 3 मल्टीप्लाई -1, और सी की वैल्यू कितनी होती है हमारी, सी की वैल्यू है हमारी गिवन दे रखी है -4, और ए की वैल्यू हमारी 3 दे रखी है। अगर आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे लेफ्ट साइड में तो ये -4 अपॉन 3 आएगा, राइट साइड में भी हमारा -4 अपॉन 3 है, यानी कि ये भी रिलेशन हमारी वेरीफाई हो चुकी है। यानी कि हम कह सकते हैं फाइनली, ये स्टेटमेंट मैंने पिछली क्वेश्चन के लिए लिखी थी। सो गाइस, तो we can write in the end कि therefore Therefore, the polynomial px verifies the relationship between zeros and coefficient. So that's how you can solve this question. Subscribe, like and share with your friend if they need any help. तो अब मैं जो सेकंड क्वेश्चन है इसका, उसका मैं एक्सप्लेन करवाऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। So I don't like making long videos. So यहाँ हम एंड करते हैं इस वीडियो का। Subscribe for more videos. Yeah, till then, bye bye.